नमस्कार दोस्तों, मेरा नामी गुड्डू, स्वागात आप सापी का फिर से एक बार मेरे यूटूब चैनल गूगूल गुड्डू में और इस वीडियो में हम लोग डिस्कास करने वाले हैं हमारा CID का पंकत सर मतलब की ओजवय नागरात के लाइप स्टोरी के बारे में तो वीडियो सुरून से पहले चैनल को कर लिजए साबस्क्राइब CIF और CID से जुड़ी छोटी सी छोटी जानकरी के लिए और वीडियो देखने के बाद वीडियो का थोड़ी सी प्याची लगी तो वीडियो के एक लाइक भी दे देना तो चले वीडियो को सुरू करते है ओजय नागरात जिसका जनम हुआ था 16 फेबरादी 1986 को मुंबाई में उनके पिता थी एक बॉलिवड एक्टर है उनका नाम है अनीन लागरात और छोटे से मुर से ही ओखाने पिने के बहुत सोकिन थे उनको जानक फूट खाना बहुत आच्छा लग रहा है लेकिन उनकी केरियर में एक ऐसा भी टाइम आया था जब उनकी बारती वेट को लेकर वो बहुत परिसान थे इसलिए 16 साल की उमर में ओज जीम जाने लगे तब उन्होंने 20 किलो अपनी ओजन कम कराये थे लेकिन उसके बाद वो फिर से खाना काने लगे और फिर से मोटे उनकी अगर पढ़ाई की में बात करू तो उन्होंने अपनी सारी पढ़ाई मुंबई म में ही कॉम्प्लिट किया है और बॉलिवड में उनका डेबिव हुआ था 1994 में सरफ 8 साल की उमर में कानून फिल्म में जहां पर उनके करेक्टर का नाम था रवी और उसके बाद 1995 में उनको एक और फिल्म में देखा गया था जिसका नाम था गौड एन गान और उसी साल उन् के करेक्टर का नाम था चिन्टू और 1997 में उनका परदेश फिल्म आया था और उसके बाद 1998 से 1999 तक उनको फिल्मी नंबर वान सो में तुफान के करेक्टर में देखा गया था और उसके बाद 2000 से 2001 तक उनको सकाला का भूम भूम नाम के एक सिरियाल में चंदू के करेक्टर म में उनका एक और फिल्म आया था जिसका नाम था यह है जलबा और 2003 में उनका एक और एक गायरा नाम का फिल्म आया था और उसके बाद 2007 में उनको biggest loser जीतेगा नाम के एक reality show में as a participant देखा गया था और 2010 में उनका एक और फिल्म आया था जिसका नाम था मिलेगा मिलेगा और उसके बाद तो 2012 में आया उनका केर्यार में सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट जब OCD इंस्पेक्टर पंकोच के रोल के लिए सिलेक्ट हो गया और उसके बाद अभी तक OCD के साथ जुड़े हुए है और उनकी लास्ट फिल्म जो आया था 2017 में जिसका नाम था जब हैरी मेट साजल तो यही था अजय नगराद मतलब के हमारा CID का पंक सर का अभी तक का लाइप स्टोरी युमी था बलग को बिल्ड को संदा नवा